नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरी चैनल पर यह जो सेशन में हिमाचल जी के क्यूज पार्ट टू है ठीक है पिछला जो सेशन था पार्ट वन में को अमीद है कि आपको वो सेशन जरूर पसंद आया होगा तो अभी मैं उसे सीरीज का पार्ट टू लेकर आ रहा हूं उ यह जो आने वाले एकशाम को यह फसक्राट आम को पसंद आएगी और मैं चाहता हूं अगर आपको मेरी यह वीडियो आफिर पीछछी वीडियो पसंद आईए तो जाइक ओर शेयर वीडियो राता रहूँगा तो आप चिंता ना करिए चलो फिर बिना टाइम समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो तो आज जो पहला कुशन आज वो यह है कि तो क्या फेक्टर था वो यह था कि ये बुल रहे कि कौन सा फेक्टर था जो की राजा को राजा को गुज्य से मिला था कि था कि वो वहीं पे रह गए तो यह था कि कि महां का जो दूर था वो काफी ही एक स्वादिष्ट था ठीक है डिलिसियस में स्वादिष्ट था ओके नेस्ट कोशन है फ्रॉम ए रोक एडिक्ट वी कम तो नो थैट विहार मोनेस्ट्री फोर बुद्धिस्ट मॉंक्स वाज बिल्ट बाई टो कौन सा फेस्टिबल सेलिबेट कहाँ पर करते हैं वो करते हैं वह करते हैं कहाँपर सिर्मौवर में ठीक है इन विच एरिया सिर्मौवर में कौन सी रिवर्स है वो यह है मारी पारवती और व्यास ठीक है कुलू में है According to popular belief who bought river Satadru इन हिमाचल प्रदेश प्रोमी होली मानस रिवर ले कौन लाया था ये लाया था बाना सू ठीक है Next है Why do gaddis wear narwar ये कहा एक red anchor chief होता है Around their neck or west होता है As a token of their devotion to Calang Next है In which reason only one bull is needed to pull the plug Due to the blessing of Mingal Devi कौन से अरिये में ये होती है पांगी वैली ठीक है Why the god Gifang and Langura are prayed regularly in Lahol and Kinor Because to keep the evil at bay Okay Next question है In which area of Himachal प्रदेश People fire their guns at the eclipse and also throw stones कहां पर ये होता है हमारा Lahol पीती में ठीक है Next question है The oldest temple of Manu Is situated in कहां पर है जो हमारा oldest temple है Manu का कहां पर है ये है Manali में Okay guys Next question है हमारे पास में कि How did the rule of Sain dynasty come to an end in the Spiti valley तो इसका सही आंसर क्या था तिप्तन्स अटेक्ट लाहों Spiti and were held by the king of Kullu इन इन दिस एडवेंचर ओके Next who is the unquestioned ruler of the Pitchersky village Malana तो कौन है वो वो है जामलू जी कहां जामलू देपता की पूज़ा होती है यहां पर Next question था विच हिमाचली author has authored अंतिम अरन्या and सताबदी के धलते वर्षों में यह कौन तक इसने लिखिया है यह लिखिया है निर्मल वर्मान है Next question है विच एरिया ओफ हिमाचली परदेस had a regulated reign when the great roman empire was in its infancy according to the British magistrate तो यह क्या इसका राइट आंसर क्या है कांगड़ा इस रोयल टेक्स फ्रॉम जामलू तो इसका सही आंसर क्याता है the city of agra was covered with the snowfall ठीक है जो अगरा जो सहर है वो बरफ से ढग गया था ठीक है Next question है कि धोरा इन कांगड़ा डिस्टी की famous podcast चीज की famous है कि people flock there for getting cured of elements magically ओके इस चीज के लिए वो क्या है famous है Next question है हमारे पास में कि in popular parallelance a particular town is referred to as पाप नगरी instead of its real name it is in the कांप रही है यह हमारी धरम साला में ठीक है Next question है कैंगूर एंड तैंग्यूर यह रहें से हैं रिलीजिंस है टेक्स्ट किस से लाहोली से ठीक है Next राजा संसार्चन है तो सीक आउटसाइड है help to drive out गोर्खास फ्रॉम कांगडा This crucial help was provided by किसी ने मदद की थी इनकी मराजा रंजीत सिंगने ठीक है बहां निकलने के लिए गोर्खास को कांगडा से ठीक है Next which part of मार्चल प्रदेश get adequate rainfall यह बताया गया था from various crop यह चंबा और कांगडा ठीक है बारिस होती है बरसाथ होती है वहारी जर्मशाला में होती है Next question is which major reserve of मार्चल प्रदेश from कांगडा और कुल्लू वैली इसका right answer है व्यास बैके in which district of लेक चंदर ताल चंदर ता लेक कहां पर है लाहोस्पीती district में next कुंजूम पास वो कहां पर है जो चंबा में लगाए गया था यह था हमारा 1910 AD में ठीक है next था hill of Una and Hamirpur district उनको क्या बोलते हम जो हमारे पहाड़ है उनना और Hamirpur के इनको बोलते हम सिवालिक hills next question है हमारे पास में कि गोर्खास forces which attacked a number of hills states in early 19th century कौन सी गोर्खा forces थी यह थी हमारी अमर सिंग थापा ठीक है who blessed sahil वर्मन with 10 sons किसने sahil वर्मन को 10 sons का अशिरवाद दिया था ठीक है and a daughter as the head of a team of 84 sadhus कौन था उन 84 sadhus था उनका जो मुख्या था क्या नाम तो उसका चर्पतनात इन्होंने sahil वर्मन को क्या आशिरवा दिया था कि आपके 10 बेटे होंगे और एक बेटी होईगी ठीक है और ऐसा ही हुआ था next question है who said about Spiti that this place is no place for man किसने का था कि ये जो जगह ये आदमियों के लिए नहीं है ये का था Rudyard Kipling नहीं next when did Himachal Pradesh ceases to be a union territory कब ये होई थी 25 January 1971 ठीक है तो I hope students आपको आज की मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी ठीक है तो इसको like और share अवस्य कीजेगा और साथ ही साथ आगे से आगे इसको पहुंचेए और next video आपके साथ मैं जल्दी लेके आऊंगा okay guys thank you मिलते हैं जल्दी okay bye